हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपकी अपनी इंग्लिश वाली क्लास में। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इंग्लिश में Personal Letter, और इस Personal Letter को Private Letter भी बोला जाता है और ज़्यादातर Private Letter है ये क्लास सिक्स से लेकर के टेंथ तक के स्टूडेंट्स के लिए रहता है, क्योंकि class sixth, seventh, eighth, ninth और टेंथ के अंदर दो लेटर एग्जाम में पूछे जाते हैं। उन दो लेटर में से एक लेटर है वो Personal Letter पूछा जाता है। ख़ास तौर से ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये क्लास नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए बनाई है। तो क्लास नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट्स है, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वा-, वार्षिक परीक्षा के अंदर ये लेटर आने की पूरी पूरी संभावना रखता है। तो स्टूडेंट्स, इस लेटर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो अपन ये लेटर कर रहे हैं Personal Letter, ये कॉन्ग्रेचुलेटरी लेटर है, बधाई पत्र है कि किसी को बधाई अगर अपन को इंग्लिश में देना है तो किस तरह से इंग्लिश के अंदर लेटर लिखेंगे। तो सबसे पहले देखिए, आपके इस तरह से एक क्वेश्चन आएगा पेपर के अंदर कि you are Zara, आप कौन हो? जारा हो, लिविंग इन पुणे, और आप कहाँ रह रहे हो? पुणे के अंदर रह रहे हो। Your friend Radha, आपकी जो फ्रेंड राधा है, हेज वोन, उन्होंने जीता है। क्या जीता है? एक गोल्ड मेडल जीता है। इन द स्टेट, किसके अंदर जीता है गोल्ड मेडल? स्वर्ण पदक। In the state English debate competition, कि एक राज्य स्तरीय इंग्लिश डिबेट कंपटीशन हुआ था, उसके अंदर आपकी फ्रेंड राधा ने गोल्ड मेडल जीता है। तो आपको क्या करना है, राधा को एक पत्र लिखना है, कॉन्ग्रेचुलेट हर, और उन्हें क्या करना है, पत्र के माध्यम से कॉन्ग्रेचुलेट कहना है, बधाई देना है। You may take help of the following points, और ध्यान रखिएगा आप लेटर लिखते समय आप ये जो पाँच पॉइंट्स दिए गए हैं इनकी मदद भी आप ले सकते हो। तो पहला, जैसे किसकी मदद ले सकते हैं, how did you come to know about it. आपको लेटर के माध्यम से ये बताना है कि how did you come to know, आप कैसे जान पाई अबाउट it, इसके बारे में आपको ये बताना है कि आपको किस थ्रू पता चला कि आपने स्टेट इंग्लिश डिबेट कंपटीशन में गोल्ड मेडल जीत लिया। दूसरा, congratulate her on her success, आपको क्या करना है लेटर में, उनकी सफलता पे बधाई देनी है। उसके बाद how does she feel about her achievement, आपको ये बताना है लेटर में कि कैसा वह महसूस करती है उस अचीवमेंट के बाद। उसके बाद गुड विशेष देनी है ब्राइट फ्यूचर के लिए, उसे शुभकामनाएँ देनी है उज्जवल भविष्य के लिए। और आप क्या कर दो उसमें, आप उसे इनवाइट भी कर दो, यानी कि उनके स्थान पे, यानी कि घूमने के लिए। तो स्टूडेंट्स, इस तरह का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप कोई भी लेटर लिखो, तो मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ, एक नया पेज लीजिए और ऊपर ही ऊपर आप क्या लिख दीजिए, लेटर राइटिंग लिख दीजिए, जैसे मैंने लिखा है। उसके बाद आप इस साइड में क्या लिखोगे, जैसे गांधीनगर पुणे, आप किसको लिख रहे हो, कहने का मतलब क्या है, आप जारा और कहाँ रह रहे हो, पुणे के अंदर रहे हो। कहने का मतलब जो लेटर लिखने वाला है वो अपना एड्रेस लिखेगा। तो यहाँ पे जारा का एड्रेस क्या है, गांधीनगर, और कहाँ की है वो, पुणे की। उसके बाद नीचे वाली लाइन में आप क्या लिखोगे, लेटर लिखे जाने की तारीख, लेटर लिखा जा रहा है जैसे 11 मार्च 2022, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद आप एक लाइन छोड़ोगे और आप डियर लगा करके अगर आप फ्रेंड को लिख रहे हो तो डियर फ्रेंड का नाम लिख दीजिए, डियर राधा, ठीक है। अब आप क्या करोगे, देखिए I was elated या I was happy, मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। When your father informed me, जब आपके पिताजी ने मुझे इन्फॉर्म किया, सूचना दी, दैट की you had वोन, आपने जीत लिया है एक गोल्ड मेडल, क्या जीत लिया है, एक स्वर्ण पदक जीत लिया है, in the state English debate competition, किसके अंदर, यानी कि राज्य स्तरीय इंग्लिश डिबेट कंपटीशन में आपने क्या जीत लिया, गोल्ड मेडल जीत लिया है। तो I was elated, elated means happy, मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई। इन कंक्लूडेड रिसेंटली, और आपके पिता ने ये साथ में जोड़ते हुए बताया कि हाल ही में आपने क्या कर लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई। उसके बाद नए पैराग्राफ में लिख दीजिए, आई हार्टली कॉन्ग्रेचुलेट you, मैं हृदय से आपको बधाई देती हूँ, ऑन your grand success, आपकी इस बड़ी सफलता इन the competition, कि आपको इस कंपटीशन में बड़ी सफलता मिली, इसके लिए मैं आपको हृदय से क्या करती हूँ, बधाई देती हूँ। उसके बाद अलग लाइन में लिख दीजिए, नई लाइन में, you always deserve the best, आप हमेशा सर्वश्रेष्ठ की पात्र हो। कहने का मतलब क्या है, हमें आप पे कोई डाउट नहीं है, आपकी यानी कि जो स्किल्स थी उस पे हमें यानी कि पहले ही पूरा भरोसा था, क्योंकि आप हमेशा बेस्ट डिजर्व करते हो। I am sure, मैं एकदम श्योर हूँ, नो बडी कैन डाउट, कोई भी डाउट नहीं कर सकता, योर ओरेटरी स्किल्स, ओरेटरी मतलब स्पीच, कि आपकी जो बोलने की जो स्किल है, वक्ता की जो आपके अंदर स्किल है उस पर कोई डाउट नहीं कर सकता। You have developed it excellently, क्योंकि आपने अपने अंदर ओरेटरी स्किल को बहुत ही शानदार तरीके से अपने अंदर विकसित किया है। You worked hard for it, और आपने इसके लिए क्या किया, बहुत ही कठिन मेहनत की। उसके बाद देखिए आप विश कर दीजिए, I wish for your bright future, मैं आपको शुभकामनाएं देती हूँ आपके उज्जवल भविष्य के लिए। और उसके बाद नई लाइन में I cordially invite you to Pune, और मैं आपको सादर आमंत्रित करती हूँ कहाँ आने के लिए, पुणे के लिए। विद रिगार्ड्स, यानी कि नमस्कार कहना टू योर पेरेंट्स, यानी आपके माता पिता को। Your loving friend, नीचे वाला लाइन में लिखो आपकी प्यारी सहेली, और सहेली का नाम क्या है, जारा। तो स्टूडेंट्स इस तरह से ये लेटर रहा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you very much.